Hello students, मैं आपको History of Interior Design Code No. ID.204 के हैपल वाइट चेप्टर के बारे में आपको डीटेल में बताने जा रही हूँ हैपल वाइट का जो पीरेड है ये जॉर्जियन पीरेड कहलाता है जो की 1750 से लेके 1830 के मल्य रहा हैपल वाइट जो था एक प्रख्यात फरनीचर डिजाइनर था और जिन्हें जॉइनर्स भी कहते हैं ये इंग्लिश मतलब इंग्लेंड का डिजाइनर था इसके समकालीन और भी बहुत से डिजाइनर्स हुए हैं जैसे की चिपंडे, शेरिटन ब्रदर्स ये लोग अपने अपने फील्ड में अपने अपने टाइप के फरनीचर के लिए बहुत जादा फेमस थे हैपल वाइट भी उनहीं में से एक डिजाइनर था तो इन फरनीचर डिजाइनर्स को कैबिनेट मेकर्स भी कहते हैं इन्होंने अपने कारे में विशेश योगिता जॉर्जिस के काल में प्राप्त की थी हैपल वाइट के इतिहास वो उनके पैदा होने के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता परन्तु संबवता उनका देहान 1786 में यानी 1788 में हुआ हुआ था उनके देहान के 10 वर्ष पहले अमेरिकन रेवल्यूशन के समय इनका स्टाइल ब्रिटिश रईस लोगों के बीच में बहुत जादा प्रचलित हो गया और अत्यदिक लोग प्रिये हुआ इनका स्टाइल इसलिए लोग प्रिये हुआ क्योंकि इनके जो फ़र्णीचर के जो डिजाइन्स थे वह बहुत हलके खूबसूरत और इनकी लगडी का जो इस्तमाल था वह बहुत खूबसूरत था और इनमें एक अलग ही ग्रेज थी इन्होंने अपने टाइम में मैक्सिम हम चेर्स बनाएं चेर्स के लिए सबसे जाने जाते हैं उनके उनके क्रियेशन से पता चल सकता है कि उस समय किस प्रकार का फैशन चल रहा था जिस समय यह फरनीचर बना रहे थे इंगलेंग में कैबिनेट मेकर्स खूब भले भूले थे और उन्होंने तदकाली जीनियस ड प्रकार की चेतावनी देनी भी उचित नहीं समझी इनके डिजाइन्स अन्य फरनीचर मेकर्स ने बहुत जादा कॉपी किये थे लेकिन वो किसी को रोप नहीं सकते थे जिस प्रकार आजकल पेटेंट लॉज हैं और आप अपना कोई भी डिजाइन है उसको अपने नाम से पेटेंट करा सकते हैं तब ऐसे लॉज नहीं हुआ करते थे इसलिए उनके डिजाइन्स पेटेंट नहीं हो पाए इसलिए इनके डिजाइन्स को लोकली बनाने में अन्य नीचे डिजाइनर्स का भी आता क्योंकि उन्होंने इनके डिजाइन्स कॉपी किये थे उनके देहा इकल की भाती, Alice ने भी हैपलवाइट द्वारा बनाई गई डिजाइन्स की एक बुक, जिसमें करीब 300 डिजाइन्स थे, पब्लिश करी, इन डिजाइन्स में से कुछ डिजाइन्स तो अरूचिकर थे, जो की इंट्रस्टिंग बिल्कुल भी नहीं थे, और कुछ पर सभी फर्नीचर रोज मर्रा की जीवन शैरी के लिए बहुत ही उप्योप्त और प्रैक्टिकल थे, उसने अनेक प्रकार की कुर्सियां बनाई, साथ ही विबिन प्रकार की टेबल्स भी बनाए, जैसा कि मैं अभी आपको इमेज में दिखा रही हूं, इनके द्वारा बनाई बनाए गए सभी फर्नीचर इसमें करीब करीब आपको नजर आ रहे हैं, आप ये देखिए कि इसमें चेर की बैक्स पर विशेज ध्यान दीजे कि किस तरीके से लूप स्टाइल की चेर्ज हैं, यानि गोलाई लिए बैक्स हैं, या शील्ड के शेप की बैक्स बनी हुई है और बड़ी ग्रेसफुल और खुबसूरत हैं, इनके लेग्स जो हैं, आप उन पर ध्यान दें, तो ये फ्लूटेड और टेपर लेग्स हैं, यानि उपर से चौड़े और नीचे आते पतले हो जाते हैं, इस प्रकार के लेग्स इन्होंने अपने फरनीचर में यूज किये इनके आप देख सकती हैं, इनकी चेर्स में, ओवल शेप की बैक भी हैं, और स्क्वेर एंड के, स्क्वेर एंड्स भी हैं इनके टेबल्स में एक इन्होंने इस प्रकार का ड्रॉप लीव टेबल बनाया, जिसमें एक तरफ ओवल और दूसरी तरफ स्क्वेर एंड था, जिन्हें जोडने से एक लंबा टेबल बन जाता था, यानि तीन टेबल को जोडने से एक टेबल बन जाता था पेम्ब्रोक टेबल्स बनाए इन्होंने वेस्ट स्टैंड्स बनाए कंसोल टेबल्स बनाए इस प्रकार अनेक प्रकार के टेबल्स बनाए जिनके उपर इनलेड टॉप्स थे तथा पतले रीडेड और फ्लूटेड लेग्स थे Fluted Legs का मतलब है पतली-पतली धारियां जिसमें कार्विंग करके दिखाई देती हैं उनको Fluted Legs कहते हैं उनके द्वारा बनाए गए नए-नए प्रकार के फरनीचर के कारण पूर्फ में फ्रचलिप High Boy and Low Boy की लोग प्रियता में कमी आ गई पहले उचे-उचे Cabinets बनते थे जिनको High Boy कहते हैं और Half Cabinets बनते थे जिनको Low Boy कहते हैं तो उसमें अब कमी आ गई और उसकी जगे अब Chest of Draws बनने लग गए यानि जो भी Cabinets बने उनमें आप इस Image में भी देख सकते हैं एक आठवे नमबर का जो चितर है बीच में बना हुआ है उसमें बहुत सारे Draws वाला एक Cabinet बना हुआ है ये वाला जो Cabinet है ये Chest of Draws कहलाता है तो इस प्रकार Chest of Draws की जो लोग प्रियता है वो बहुत बढ़ गई और High Boy और Low Boy बनने कम हो गए Burios, Chests of Draws, Sideboards, Bookcases सामने से लहरदार सर्पनुमा थे तथा End में गोलाई यानि Concave Shape लिएवे होते थे इनके समय में Stools भी गायव हो गए तथा Drawing Table को दुबारा इस प्रकार डिजाइन किया गया कि लेडी शीशे के और नस्दीक बैट सके इसका मतलब यह होगा कि जिस प्रकार के Dressing Table बने उसमें सेंटर में Dressing Table के दोनों तरफ तो Draws या कोई भी लपड़ी का पार्ट होता था लेकिन बीच में इतनी जगे थी कि लेडी अपना स्टूल या जिस चेर पर बैट के वो तयार हो रही है उसको थोड़ा आगे खसका के मिरर के करीब आ सके तो इस प्रकार के Dressing Table बनने लगे पहले क्यों Dressing Table या चेस्ट और ड्रॉर्स बनते थे उसमें पैट अंदर डालने की जगे नहीं होती थी तो Dressing Table में ये बदलाव किया गया तो ये Dressing Table भी बहुत ज़्यादा प्रचलित हो गए और लोगों ने बहुत पसंद किया इनके समय में टैंबूर डेस्क सबसे ज़्यादा और फेमस और खुपसूरत फ़र्ण लेश्च पीस बना टैंबूर डेस्क जो था जैसा कि अभी आप इमेज में देख रहे हैं ये लकडी का बना हुआ टैंबूर डेस्क है इसमें जो इसका आप पोशा कवर देख शारा है यानि इसका जो आप कअग कर देख रहे इसके- और ये तरीका इसको बनाने का जो तरीका था, वो ये था कि वो canvas पे पतली लकडी की पटियां चिपका के ये वाला mechanism बनाते थे. तो जिस प्रकार अभी आप चितर में टैम्बूर डेस्क देख रहे हैं, इसके अदर आप चोटे-चोटे shelves देख रहे हैं, जिसमें papers, pen, ink pots ये सब रखे जाते थे और इनको सुरक्षित रखने के लिए टैम्बूर डेस्क का डगण गिरा दिया जाता था, एक तो ये furniture piece था, दूसरा टैम्बूर डेस्क आप ये देख रहे हैं, जिसमें straight, जिस प्रकार आपको ध्यान होगा कि पहले TV आके थे पुराने, जिनको ढखकन से ढखते थे, दोनों करफ से slide करते थे और TV ढख जाता था, उस प्रकार का टैम्बूर डेस्क भी इसके दौरान बना, इसमें भ पूर डेस्क के अंदर, Brass की आप देख सकते हैं, Brass के Drawer Puls है, जो की गिरेवे हैं, इस लगडी के साथ, Brass बहुत ही खुबस्चूरत Kontrast पान्रास्ट पैदा कर रहे है, और आप देख सकते हैं, जैसा की लगडी दाप कलर की है, और Brass की Key Lakes, और Draw시면 इसके साथ Kontrast पैदा करते वे बहुत खूबसूरत लग रहे हैं इसके लेग्स भी आप देखिए टेपर्ड हैं और इनमें हलका फुलका इनले वर्क किया हुआ है है एक हैपल वाइट की जो कुर्सियां थी उनकी उसको सबसे अधिक शौक अपनी कुर्सियां बनाने का था और अपनी खूबसूरत वन नयाब बैक से यह कुर्सियां पहचानी जाती है अभी आप जो इमेज में दो तीन प्रकार की चेर्स देखेंगे उसमें आप देखिए क अपन को शील्ड बिलती हैं वो वाले शेप की बैक से और लकडी से इसमें कितना ग्रेसफुल लाइन्स के द्वारा इसको इन्होंने बैक के अंदर डिजाइनिंग करी है तो आप यह देख सकते हैं नेक्स्ट जो आप चेर देख रहे हैं यह हार्ट शेप दिखाई दे रह हैं और बहुत खुपसूरत ट्रेसरी का कारे किया हुआ है इसमें पतले-पतले बॉर्डर स्टेप के आपको नजर आएंगे लपडी के किनार पे जो की इसको बहुत ग्रीसफुल इफेक्ट दे रहे हैं तो यह हार्ट शेप हूप शील्ड ओवल और लायर शेप के बैक्स ह करने जर्वा करते थे इनके, यह आप विबिन ए परकार की चेर्स देखिए呼 can you the shear side chair के नाम से जानी जाती इन चेर्स को study के लिए यूज नहीं करते थे, side में रखते थे, जैसे कि अगर कोई card table हो, या कोई pembroke table हो, कोई अलग table हो, उसके साथ में ये हथे वाली कुर्सियां रखी जाती थी, जिनको side chairs के नाम से जाना जाता है, इसमें लकडी की जो खुबसूर्ती है, आप इसके design को देखते हैं इस design से impress हो सकते हैं, कि कितनी अच्छी ये chair बनी हुए, next आप chair देख रहे हैं, yellow upholstery और brown color का walnut की ये बनी हुई, walnut और महागनी ज्यादा लखी ये use करता था, ये भी shield back है, और इसमें winster style के पतली-पतली strips of wood हैं, जो की back में लगी हुई है, और हत्ये बने हुए हत्ये का curve देखिए कितना अच्छा है, और ये भी एक side chair है, इसको side chair के नाम से जाना जाता है, जिन chairs में हत्ये होते थे उनको side chairs बोलते हैं, otherwise without हत्ये वाली chairs हैं, वो within कार्यों के लिए काम आती थी, चाहे वो dressing table के सामने रखी जाए, चाहे dining के लिए रखी जाए, तो ये different type क इनकी chairs थी, इनके साथ जुड़ा हुआ चिन, इनके जो, जिस भी राजा के लिए, इन्होंने अपने furniture बनाए, उस राजा का जो logo होता था, या उनका जो राजसी चिन होता था, वो भी कई furniture pieces पे इन्होंने काव करके बनाए, अपोल्स्टर्ड कुर्सियों की कुछ आगे से चोड़ाई लिये हुए हत्ते थे, और पीछे गोलाई में जाकर back से मिलते थे, ये इसकी खास बात थी, लेग्स चौकोर थे, जो नीचे जाते जाते पतले हो जाते थे, तथा एंकल पर spade feet में convert हो जाते थे, जैसा कि आप इस कूरसी में देख रहे हैं, इसमें spade feet है, सबसे निचला हिस्सा जो है leg का, उस हिस्से को spade feet कहते हैं, The Dutchess chair, जो उस समय का नायाब उदारण है, जुड़ी हुई दो arm chairs थी, जिनके faces एक दूसरे के opposite थे, यानि दो कुर्सियों को, ऐसा आपको देखके लगेगा, जैसे के दो कुर्सिया हैं, परंतु होती, एक chair थी, लेकिन एक जने का face इधर होता था, और एक जने का face इधर होत था, इस तरह बैठके दो लोग आपस में बात कर सकते थे, तो ये इस समय का नायाब उदारण है, जो हैपलवाइट ने बनाया था, हैपलवाइट अनेक designs का mission था, उसने लुई 16 वा Adam Brothers के कुछ अत्युत्तम patterns को इस्तमाल किया, हैपलवाइट गहराई तक अंग्रेज था, ना तो उसने चिपंडेल की भाती अत्यदे curves यूज किये, ना ही शेरेटन की भाती उसने सीधी lines यूज करी, कुल मिलाकर हैपलवाइट का furniture हलका, graceful और खुबसूरत outline वाला था, परंतो उसने अपनी मजबूती नहीं खुई, इस समय का जो बनावा फनीचर था, वो दिखन उसने महादनी का इस्तमाल किया, जहां नकाशी की आवशकता होती थी, तथा भी वह हलकी लकडियों को इस्तमाल करने वाला अन्वेशक बना, उसने fancy veneering के लिए, साइका मौर इस्तमाल की, tulip wood, ebony, rosewood वाइट खुली को inlay वा division lines के लिए इस्तमाल किया, saturn wood को खुबसूर hand painting के base के लिए इस्तमाल किया, उसने ऐसे बहुत से furniture बनाये, जैसा कि अभी आप image में देख रहे हैं, ये cabinet है, cupboard है, इसमें इसने veneering की हुई है, यानि एक लकडी का framework होता था, तो दूसरी लकडी से veneering करता था, वeneering करने के लिए वो विबिनी प्रकार की लकडियों का इस्तमाल करता था, और उन different different लकडियों के रंग अलग होते थे, ग्रेंज अलग होते थे, उनको इस्तमाल करने से उस furniture की खुबसूरती बढ़ जाती थी, जिस प्रकार अभी आप ये cabinet देख रहे हैं, इसमें आपको अलग कलर है, और ड्रॉर के बाहर का हिस्सा जो है, जिसमें पतली पतली विनीरिंग करके डाक कलर की ग्रेंज वाली लकडियों की गई है, तो इसमें अपने आप ही एक कॉंट्रास्ट पैदा हो रहे हैं, तो विनीरिंग इसका खास शौक था, और इसने बहुत खुबसूर की छले दार खोलने वाली पुल्स आदी से कहीं कहीं सजाया, सेक्रेटरी डेस्क पर लेकरिंग अभी भी की जाती थी, परंतु इस समय चाइनीज प्रभाव घटता जा रहा था, इस समय के जो अधिकतर जॉर्जियन स्टाइल की भाती, हैपल वाइट का भी सार्व भौमिक आकर्शन था, जो उस समय के साथ नहीं बदला, ये बेडरूम, डाइनिंग रूम वर लिविंग रूम के लिए उप्युक्त था, तथा वालनट एवं महागनी, दोनों में साधे तथा विस्तार पून तरीके से बनाया जा सकता था, परंतु इसकी लाइन्स की शुधता सद बनी रही, वालनट के एंटीक शेड में स्टेइन करना, यानि दागदार बनाना आवश्यक है, अन्यतावर दिखने में चिपंडेल की भाती लगेगा, इस प्रकार आप देख सकते हैं, इनके सारे फनीचर मैंने आपको दिखाए, और आप में इनकी फनीचर की खुबसूर के साथ विन्यरिंग का कारे करना इनकी खासियत थी, इस प्रकार आपने देखा कि इनके समय के बने हुए टेम्बूर डेस्क, साइड चेर और आम चेर, कितनी खुबसूरत बनी हुई हैं, और इनके अन्य फनीचर भी मैंने आपको सारे दिखाए हैं, जिससे कि आप इनके बेसिक फनीचर स्टाइल के बारे में अंदाजा लगा सकते हैं, थैंक यू सो मैं